नमस्कार दोस्तों मैं समर्सुर्यवन्षी और स्वागत है आपका PLC Learning Point पर आज के इस वीडियो में हम चार लेचिंग और अनलेचिंग के एक्जामपल्स के बारे में देखेंगे पहला एक्जामपल रहेगा स्टार्ट पुछ बटन के लिए एनो और स्टॉप पुछ बटन क यूज करेंगे तिसरे एक्जामपल में स्टार्ट के लिए एनसी पुछ बटन और स्टॉप के लिए एनो पुछ बटन यूज करेंगे और चोथे एक्जामपल के लिए स्टार्ट के लिए एनसी पुछ बटन और स्टॉप के लिए भी एनसी पुछ बटन यूज करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं, पहली कंडिशन में X0 open है, और X1 भी open push button है, और Y01 output है, यदि पैनल की hard wiring में X0 मतलब start push button को open contact लेते हैं, और X1 मतलब stop push button को भी open contact लेते हैं, तो PLC programming में start push button के लिए हमें open contact लेना पड़ेगा, open contact के लिए ld space X0, और stop के लिए यदि open contact लेते हैं hard wiring में, तो PLC programming में एक inverse command लेना पड़ेगी, inverse command के लिए ldi space X1, output के लिए OUT space Y0, OUT space Y0, इस network का नाम देना है, motor 1, space नहीं देना है, अब दुसरा network एड़ करने के लिए control यहां से भी एड़ कर सकते हो, और control shift I से भी कर सकते हो, control shift I से दुसरा network एड़ होगा, दुसरे network के लिए motor 2, अब दुसरी condition में यदि start push button के लिए हम एक N O contact लेते हैं, और यदि stop के लिए N C push button लेते हैं, तो PLC programming में हमें start के लिए एक N O contact लेना पड़ेगा, ld space X2, और stop के लिए एक N O contact लेना पड़ेगा, इसके लिए ld space X3, और output के लिए O U T space Y2, क्योंकि यहां पर Y2 लिया हुआ है, फिर से एक नया network aid करने के लिए एक बार यहां पर क्लिक करना है, फिर control shift I press करना है, और इस network का नाम देना है motor 3, इस पेस नहीं देना है, यदि अगले network में हम hard wiring में start के लिए N C push button और stop के लिए N O push button यूज करते हैं, तो PLC programming में start के लिए N C contact यूज करना पड़ेगा, LDI space X4, इस टोप के लिए यदि N O push button लेते हैं, तो PLC programming में N C लेना पड़ेगा, LDI space X5, output के लिए N C push button यूज करते हैं, तो PLC programming में start के लिए N C contact यूज करना पड़ेगा, सबसे पहले यहाँ पर control shift I से एक network add करना है, और इस network का नाम लिखना है motor 4, start के लिए LDI space X6, यहाँ पर already N C command यूज करी हुई है, तो मैं PLC में एक N O command यूज करना पड़ेगी, LDI space X7 है, और Y6 लेना है, O U T space Y6, करना है, एक बार यहाँ क्लिक करना है, उसके बाद जब यह parallel का symbol दिखाई दे, इसको यहाँ क्लिक करना है, एक बार यहाँ पर, और एक बार यहाँ पर, और एक बार यहाँ पर, इसे कहते हैं लेचिंग, इसकी अड्रेसिंग देना है Y0, इसकी अड्रेसिंग Y2, आउटपुट से लेचिंग कराना होगी है, इसकी Y4 देना है, Y4, इसकी अड्रेसिंग Y6 देना है, अब यह सारे प्रोग्राम लेच हो चुके हैं, फिर से, कमपाइल, डाउनलोड तो PLC, ओनलाइन मोड होने के बाद यह अब यह रन हो चुका है, अब देख लेते हैं पहली कंडिशन, अब देखिए, यह X0 और X1 ओफ है तो Y0 ओफ है, X0 और X1 ओफ है तो Y0 ओफ है, X0 को ओन कर देता हूँ, देखिए, X0 को ओन कर दिया, तो Y0 ओन हो गया है, उसके बाद यह X0 को ओफ कर देता हूँ, तब भी Y0 ओन रहेगा, क्योंकि यह लेच हो चुका है, अगली कंडिशन में यह X0 को ओफ रखता हूँ, X1 को ओन करता हूँ, तो Y0 ओफ हो जाएगा, X0 अभी ओफ है, और X1 को ओन किया, तो Y0 ओफ हो गया है, फिर से वही कंडिशन आ जाएगी, X0 और X1 ओफ है, तो Y0 ओफ है, देखिए, X0 ओफ है, और X1 ओफ है, तो Y0 ओफ है, नेक्स प्रोग्राम में देख लेते हैं, X2 ओफ और X3 औन है देखिए X2 आफ है और X3 औन है तो Y2 अभी आफ यडि आफ है X2 को अन करता हूँ तो Y2 ओन हो जाना चाहिए देखिए X2 को आफ रहे है तम भी Y2 ऑन रहेगा ये X2 को आफ किया तब भी y2 off है क्योंकि यह latch हो चुका है अगली condition में x2 और x3 दोनों off है तो y2 off हो जाएगा देखिए x2 और x3 दोनों off है तो y2 off हो गया है x2 को on x2 को off करता हूं x3 को on करता हूं देखिए x2 को off किया है और x3 को on करता हूं मतलब first वाली condition तो y2 और भी off है next condition में देखिए यहां पर मैंने आपको बताया था इस प्रोग्राम के अकॉर्डिंग x4 अभी nc contact है मतलब यह direct PLC को input दे रहा है मतलब यह PLC की नजर में on है तो इसे मुझे पहले on करना पड़ेगा अब यह PLC की नजर में on है और यह off है तो इसे PLC की नजर में आपको off रखना पड़ेगा x4 को यदि on करता हूं और x5 को off रखता हूं देखिए यह x4 को on किया और x5 को off किया देखिए x4 on है x5 off है x4 अभी on है x5 off है तो y4 अभी off है x4 को भी off करता हूं तो y4 on हो जाएगा देखिए x4 को यदि off करता हूं कि यह वह n से push button है तो यह y4 अभी off हो गया है अगली condition में यदि x4 को on कर देता हूं तभी y4 on रहेगा वो इसलिए नहीं हो रहा था मापी क्योंकि लेच हो चुका था देखिए x4 को off किया और x5 को x4 को on करना है x5 को off करना है x4 को on किया x5 को off कर दिया तब भी y4 on है फिर यदि x4 को on कर दिता हूं x5 को off करता हूं sorry x4 और x5 दोनों को on करता हूं देखिए x4 को on किया और x5 को on किया तो y4 off हो गया है फिर से y condition आ जाएगी x4 on है x5 off है तो y4 off है देखिए x4 on है x5 off है तो y4 अभी off है next program देख लेते हैं x6 और x7 दोनों ही on है x6 on है और x7 भी on है देखिए तो y6 अभी off है y6 अभी off है x6 को अभी off करता हूं मैं x6 को off किया देखिए तो y6 on हो गया है x6 और 7 दोनों को on रखता हूं देखिए दोनों को on रखता हूं तब भी y6 on रहेगा 6 को on रखना है 7 को off करना है देखिए 6 को on रखना है और 7 को off करना है 7 को off करना है तो y6 अभी off हो जाएगा 6 और 7 दोनों on रहेंगे तो y6 भी off रहेगा 6 भी on रहेगा और 7 भी on रहेगा तो y6 off रहेगा एक्स जिरो और एक्स वन अभी off है यहां पर जो यह white indication है इसका मतलब यह off है और यह green indication का मतलब होता यह on है देखिए यह दोनों अभी off है तो y0 off है y0 off है x0 को on करता हूं यहां से देखिए एक्स जिरो को on करता हूं तो y0 on हो जाएगा और यदि x0 को off कर देता हूं तब भी y0 on रहेगा देखिए यह X0 को अभी off कर देता हूँ तब भी Y0 on है क्योंकि यह latch हो चुका है X0 को off करता हूँ और X1 को on करता हूँ देखिए X0 को off करता हूँ यह भी off है और X1 को on करता हूँ यह X1 को on किया है तब Y0 अभी off हो गया है X0 और X1 दोनों off है तो y0 off फिर से यही condition आ जाएगी देखिए x0 अभी off है और x1 को off कर देता हूँ तो y0 अभी off रहेगा अब चलते हैं अगली condition की तरफ x2 off है x3 on है देखिए x2 अभी off है x3 on है तो y2 off है x2 और x3 दोनों को on कर देता हूँ x3 अभी on है x2 को भी on कर दूँगा मैं तो y2 on हो जाएगा यदि x2 को फिर off कर देता हूँ तब भी y2 on रहता है देखिए x2 को भी off कर देखिए तब भी y2 off है क्योंकि यह लेच हो चुका है x2 x3 दोनों off रहेंगे तब y2 off हो जाएगा देखिए x2 off है x3 को off करता हूँ तो y2 off हो चुका है फिर से y condition आजाएगी x2 को off करता हूँ और x3 को on करता हूँ देखिए x2 अभी off है और x3 को on करता हूँ तो y2 अभी off रहेगा अगली condition में देखिए x4 on है x5 off है x4 को on करता हूँ और x5 को off रपता हूँ तो वाइफ और आफ रहेगा देखिए यह लेट हो चुका है यहाँ पर आमने दोनों इन्वर्स कमांड यूज करी हुए देख सकते हैं आप यह दोनों इन्वर्स कमांड यूज है इसलिए यह अभी आफ है नेक्स्ट कंडिशन में x4 on है x5 off है देखिए x4 on है और x5 यह भी off करता है तब भी y4 off है नेक्स्ट कंडिशन देख लेते हैं एक शिक्स और एक सेवन 6 और 7 में 6 और 7 दोनों on है देखिए 6 on है और 7 भी on है लेकिन y6 अभी off है यदि 6 को off करता हूँ देखिए इसको off कर देता हूँ तो y6 on हो गया है और 6 और 7 दोनों को on करता हूँ तब भी y6 on रहेगा देखिए क्योंकि वो latch हो चुका है कि यदि इसको on करता हूँ तब भी on रहेगा ये latch हो चुका है 1 6 और एक 7 में 6 को on रखना है 7 को off करना देखिए 6 को on रखायगी और 7 को off कर देता हूँ तो y6 off हो जायगा और यदि 6 7 दोनों को को ओन करता हुट तो वाई सिक्स अर्च देखिए शिक्स और सेवन दोनों को ओन क्यों हैं उनकी मैंने काफी डिटेल उन वीडियो में बताई हुई है आप उन सारे वीडियो को देखें उनको फोलो करें और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे ल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय भारत